राइट स्टेप ग्रुप की तरफ से बीकानेर पस्चिम से डॉक्टर बीडी कल्ला को भारी मतों से जीतने पर बहुत बहुत शुक्कामना है। आपका एक राइट स्टेप आपके आने वाले कल को बहतर बना देता है। तो ले राइट स्टेप और इन्वेस्ट करें 200 फीट जैपुर जोतपुर बाइपास पर फ्री होल्ड पट्टे शुदा प्लॉट्स में मात्रि 7500 की मासिक किश्टों में। राइट स्टेप जो ले कर आया है बीकारें में पहली बार अपने प्लॉट खरीद पर 90 प्रतिशत तक का कैश्बेक आफर। आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं। नवस्कार मैं हूँ जियोति प्रकाश रंगा और आप देख रहे हैं न्यूज अप तक आई डालते हैं एक नजर दिनवर की खास सुर्खियों पर बैदानसवा चुनाव की परिनाव, आई और तीन डाजियों में कॉंग्रेस को पेलंग नाना में प्रियारेस और मिज़ोरम में MNF की तर्था बनने के आफ़ा है। बीकानिक परस्थिम से डॉक्टर बूजी कला चुनाव जीते हैं वहीं पूरी से सिर्धी तुमारें जगाईव चीथी हैं दोखा में प्रधिबक्ष के उम्मीद्वार रहे और कॉंगेस के प्रत्यसी रामेश्व जूडी की अफ़त्याश्य खार विहारी विश्मी जीते लून करंसर में युवार्च में दोडारा चीथी हैं शिक्डूंगर गर्में कॉंगेत बह्या की चीज वहीं खाजुवाला में दोविंद्राम बिगवाल की बड़ी चीज कॉलाइट में कांटिक की चक्कर में मवर सिंग भाती में पूनम कवर को पिया पराचे विगानिक पॉल्टेक्निक कॉलीज में मद्गरना आगके वक्त देखी अलग-अलग रन और अलग-अलग नजाए और अब खबरे विस्थार से के लिए आश्वस दिखाई दी वहीं महासची अशोग गहलोत और प्रदेश के अध्यक सचिन पाइलोट अपनी जीत के प्रती भी आश्वस नजर आए कॉल में लाकर कि जैसे जैसे बतगरना प्रारम हुई शुरुआती दोजानों में साफ लगने लगा था कि सरकार बदलने वाली है और कॉंगरेश सरकार बनानी वाली है अंद्रिम परिनाम तक जहां कॉंगरेश के खाते में 80 सीठे आ चुकी थी वहीं बारती जन्तापाइटी के खाते में 65 सीठे आ चुकी थी हलांकि बीकानी पर सिम बिदान सवाक्षिता से डॉक्टर बीडी कला ने चुनाव जीता और बीकानी इस शेहर में एक उमंग का माहौल बन गया होने अपने निकर्दम प्रतिद्वंदी और दो बार की विजिता रहे डॉक्टर गोपाल किस्ट जोशी को पराजित किया आईए हम आपको दिखाते हैं कि कैसे डॉक्टर बीडी कला ने इस बार ये चुनाव जीता हलांकि डॉक्टर बीडी कला का टिकेट पहले कर चुका था बहुत जद्दो जहद के बाद उन्हें फिर से टिकेट दिया गया और शेहर में एक बाहौल बनने लगा था कि इस बार डॉक्टर बीडी कला के पक्ष में जनता का समर्थन है और परिगनाम भी बिल्कुल वही हुआ कि डॉक्टर बीडी कला ने दो बार पराजित हो चुके डॉक्टर गॉपाल जोसी को आकर तीसरी बार पटकनी दे दी तो आईए हम आपको दिखाते हैं डॉक्टर बीडी कला ने अपनी जीत के बाद क्या कहा करूँगा और जो जो वादे मैंने किये हूँ पूरा प्राजित कह सकते हैं कारिकरताओं ने आपके लिए सड़कों पर आए आपके लिए वाद उठाई आप लगाता रोक आवाद उठा रहे थे किस तरह से देखते हैं एक संगर्ष के बाद एक जीत मैंने बताया ना बीकानेर की जनता का साथ मेरे साथ रहा है नए अक्षेतर बनने के गारण लोगों ने पहले सुरू-सुरू में पहचाना नहीं था पहचानने लगे कि जनता की समझतां को समधान बीडी कला कर सकता है इसलिए जो समर्थन और जो विस्वास मुझ में बीक बीकानेर से जीते हैं तो लोगों को बड़ी उमीद है क्या रहेगा लेकि विकानेर सबसे पहले तो सिवरेज स्कीम जो अभी तक आदिये दूरी है उसकी सेकेंड और थर्ड से गौमपूरा करेंगे पेजल समस्या का समाधान करेंगे इसके साथ साथ देले फाटकों की समस जीत का कहान है। यह जीत मेरी जीत नहीं डीकानेर की जन्ता की जीत है रिकानेर की लोगों की जीत है रही क्या बड़ी प्रक्श्मिकते राजस्फान को किस दिशा मेंτέ लेड़ कि जाएगी। कॉंग्रेस ने जो चुनाव गोसना पतर में वाइदे किये जैसे किसानों का करजा माफ करना गरीमों का उठान करना बिरोजगार के नए अफसर सर्जित करना मरुस्तल और पाड़ी इलाकों में लोग जो नए उद्धियोग लगाएंगे उनको तीन बस तक टैक्स होलीडे र अपनी जीत को जनता की जीत बताया साथी साथ उनके समर्थ को मैं जबरदस उस्तावरूंग का माहौल देखा गया पूरे शेहर में हुली और दिवाली एक साथ देखी गई जहां सड़कों पर गुलाल के दंग बिखरे नज़र आ रहे थे वहीं लोगों ने थालियां बज अच्छों के चौक की बातो शेहर के परकूटी की भीतर रंग और गुराल इस तरीक इसे उड़ाए थे जैसे माहौल हो ली का था और पतागी और आतिशवाजी ऐसे हो रही थी जैसे दिवाली का माहौल था पुल मिला करके जबरदस्ट जश्न का माहौल भीकाने शेहर के अंद्रूने सोमें देखा गया का माहौल थाप धार ग्याजी याजजिद अपा गया गपाँ जबर गभीकाने अंद्रूने मुड़ाए जबर वाज़ाने से वाल गया कर दो शेंद्रूने से जबर पतातिशवाजी जबर दोश्वाबाएर गया आतिवाट्वाने सोमेशी का माहौल था. झाल झाल बिगरने पूरो से सिद्धीकुमारी ने लगाता ती सरी भार जीटर्श की उन्होंने करें अलाल ज्हामर कौपराजित किया हालांकि जीत का अंतर काफी कम हुआ लेकिन ती सरी बार जीतमे पर ק्या कुछ लिए देखिए और सुने आपको बहुत बहुत ज्यादा गर्दीम अपका मेरे कारिकतां का अपको मेरे टीम साथ में आपकी दीज का अंतर है वो कुछ कम हुआ है उसका किपर मात तहीं है इसका अंतर यह है कि काम थोड़ा ज्यादा अच्छा होगा तो पिसलिवार आप सब्ला के केंपेंड ही निये कि आप कम दिशाए सबा में गए इसलिए लोगों की थोड़ी बहुत नारादी आप लोगों इसकुछ कारण प्रतिबक्षियन नेता रहे रामिश्य डूडी की हार रही रामिश्य डूडी को मुक्यमंत्री कैंडिट भी माना जा रहा था वे काफी कदावर नेता भी रहे देखें क्या कुछ कहा बिहारी बिश्नुई ने अपनी जीत पर हम पिछले दस वर्षी से बिना कि सिपत बिना किसी होदे के जनता के इस्टों के लिए लड़ रहे हैं संगर्स कर रहे हैं हमने जनता के काम भी करवाएं अब भी सरकार नहीं है लेकिन मौसले से लड़ने वाले संगर्स करने वाले लोग है कारे करता है और इस वर्षी जनता के साथ लेकि हम संगर्स के बिना काम को पुरा रहे हैं पीगाने के लून करंसर से जहां समित गोदारा ने अपने निकरतम तरतितन्दी कांग्रिस के विलिंद बिन्यवाल को पर राजित किया आईए देखें क्या कुछ कहा अपने जीत के बाद समित गोदारा ने उसमें पुरेंटर जी निए थे उनके साथ पूर्व मंत्री दूसरे भी लगे थे दोलों की जोड़ी थी और उनका प्रयास किरते लिए द्वार खड़ा किया गया था एक युगा और खड़ा किया गया था कि वोट तोड़े सब उन्होंटे अपनाए पर लोन करसर की जंत चलान वार दोस्तों किये दो रहुंड की बाकी बठी जी चंता की है की जिसे जी चांड लगाकर भारती जंता पार्टी का पर्चंप पहली वान कर्सर में ले राया वर्ष नहीं करते हैं परिवार थे उनको सबक सिखाया है कि चाहिए किता है गुड़चोड ग्रो लेस्ट की जन्ता नोन कंसर की जन्ता जाक चुकी है अब उन मोह साल में नीव था गी जो काम करने वाना ने बीच में रहने लून के जन्ता को न्हुंड के न्य जप्यास? रहे और गिर्धारी महिया जो हैं वह यहां से चुनाव जीते आईए हम आपको दिखाते हैं अपनी जीत के बाद क्या कुछ कहा कॉंग्रेट गिर्धारी वहियान है अच्छा रहा है जो शीरी डूंगल विदान सभा की तमाम जनता की जीत है आपने देखा है एक तरफ बीजे बियो कॉंग्रेश के अमीदवारों ने आदानों की शेंक्यांगा में गाडिया लगाई चुम अपने खर्चे लगा रहे थे एक तरफ जनता खर्चा तुनाव निश्चित रूप से यह स्चित कर दिया है कि जनता अगर ठान लेती है तो पैसे की जूर्च ने परिवतन कर सकती है हमने पहले भी कहा था कि अपकी बार डूगर्ड में निश्चित रूप से तीसा इविकल पाएगा यह बीजे प्योंग्रेस को हरा के यह तीसा इविकल सी कि रूप में मैं अमिदार के रूप में विदान सहामें फॉंक्त रहा हूं निश्चत रूप से आने वाले 35 Senow का S såна को बदाय दीना चाहता है भी को ज b отп पहला यह ब्राद एकि निश्चे बीजिघे और संपर्दाय की बाते चल रहे थी उन우 कितना कि अन्युद्ध क्योथ एक तुनाव कर एक जगह बेट कर एक जाजम पर वेटके चुनाव कर रही थी ये खिलाया जूनाव के बाद में दूंगरगड का बड़ा मुद्दा बड़ा इश्यो क्या रहेगा जो आपके लिए प्रास रहेगा पर फ्री होल्ड पट्टे शुदा प्लॉट्स में मात्रि 7500 की मासिक किष्टों में राइट स्टैप जो लेकर आया है विकारेर में पहली बार अपने प्लॉट खरीद पर 90 प्रतिशत तक का कैश बेक आउफर आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं खाज़वाला से भी कांग्रेस की गुवि्धराम मेगवाल जीते गुविंद्राम मेगवाल नेist प्रतिवदान भारती प्रतिवांदी बारती जनता पार्टी की डॉक्टर विश्वुनात को तकरीमन 31 जार मतों से पराजित किया आपनी जीत की बाद गुविंद्राम मेग खाजवाल ने भी अपनी प्रतिकरिया कुछ इस तरीके से रखी। काम करेंगे और किते बहुत हैं कि अबी मैंने देखा है कि करीब सथरह जार पीछे जानकरी नहीं है चुकि मैं मेरे किसी जान सबाव इसी में ही बॉल में हूँ मैं जानकारी करने के बाद बता हूँ अब कि मैं तो चाहता हूँ कि कौंगरे सहर जगे जीते बिगाने के सबसे हॉर्ट सीट मानी जा रही थी कौलाइट गद़ावर निता देव सिंग भाड़ी की पुद्रवदू पूनम कवर यहां से चुनाव लड़ रही थी और उनके सामने दूसरी बार भवर सिंग भाटी कांग्रेस के उम्मीद़ार के रूप में थे पिशली बाज जहां बहुत सिंग भार्टी ने कददावर नेता दिवसिंग भार्टी को एक अजार से अधिक मतों से पराजित किया था वह इस बार ऐसा लग रहा था कि पूनम कबर जो है वह चुनाव में उनकी हार का बंदा लेगी लेकिन जनता की इच्छा को चौर रही और जनता ने दूसरी बार अपना प्रतिनिधी भार्टी को चुना उन्होंने अपनी निकतम प्रतिनिधी भार्टी जनता पार्टी की पूनम कबर को परासित किया आज सबसे ही जहां मतगरना प्रारंब होने के लिए पॉलेटर की कॉलेज में तैयारियां पूरी कर ली गए थी तमाम मतगरना में लगी कर्मचारी मुस्ते थी और अलग-अलग राउंड वार जिस तरीके से अनाउंस्मेंट किया जा रहा था और जैसे जैसे परिणाम और रुजान आते जा रहे थी वैसे वैसे समर्थखों में उत्साह और मायूसी भी नज़रा रही थी जो पीछे चल रहे थे उनके समर्थखों में मायूसी जा रही थी जो आगे चल रहे थे उनके समर्थखों में जो सौरत साथ देखा जा सकता था लेकिन शानदार विवस्ताओं के चलते मतगरना बिलकुल बहुत मकमल तरीके से पूरी हुई कुल मिलाकर की बिरान सभा की साथों और शेत्रों की परिनाम की बाद में सभी प्रत्याशों ने रहाद की सांस ली और निर्वाचन अधिकारी ने उन्हें प्रवान पत्र दिये और हम आपको दिखाते हैं पॉलो टेक्निक कॉलेज की वू कुछ जल किया जहां पर मतगरना के लिए खास दोर सी विवस्ताओं मकमल की गई थी हालनकि किसी प्रकार की अन्होनी नव हो इसके लिए पुलिस प्रसासन भी काफी मुस्तेफ़ था आईए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से वेरिकेटिंग्स लगा करके पुलिस प्रसासन को भी चाक और चौपन किया गया था सुबसे ही बिगाने के लोगों में उत्सुकता थी परिणामों को लेकर की और परिणामों के साथी जहां धीरे धीरे शेहर में रंगत पूरे परवाद बच्छने लगी बिगाने पर सिम ख्षेतर में चुनाव परिणाम काफी महतुपून माना जा रहा था क्योंकि परम परागत परतिदों ती डॉक्टर बेडी कला और गुपाल जोशी के वीच में यहाँ मकाबला था और जैसे जैसे रुजान आते गए वैसे वैसे कला समर्थकों का जूस पर वान चुरता गया कुल में लाकर के बिगाने शेहर के अंदरूने लाकों में हर शेतर में और हर गली और चौक में भी जीत का यहाँ जशन साफ तर पर देखा गया लोगों ने एक दूसरे को मुँ मीठा करया वहीं गुलाल लडाकर के भी इसका जशन मनाया तो कहीं आतिश बाजी के साथ में भी अपना जशन मनाया हमने यहाँ पर समर्थकों से भी बाचीत की बाचीत की दोरा हमनों ने कहा कि डॉक्टर बीली कल्ला की जीत भी काने के विकास की जीत है वोनाने कहा कि अब आने वाले वर्शों में जब सरकार में डॉक्टर कल्ला की इस्तेदारी होगी तब बीकाने के विकास को पंक लगेंगे हमने यहां पर कुछ लोगों से और समर्दकों से भी ही अलग अलग बाचीत और आईए देखें सुनें कि क्या खुश कहना है डॉक्टर कल्ला की जीत के बाद उनके समर्दकों का क्या है आपको जस तरह से जो बदलाव बीकाने पस्विम में दिखाई दे रहे हैं प्रदेश में दिखाई दे रहे हैं क्या लग रहा है अच्छा लग रहा है क्या आप ने खुश्य के लिए बहुत माइने रखती है और आने वाला वख्त आप दो पूश रहे हैं इसके आधाब आने वाला वाला वक्त पिकाने रहा प्सक्राव करेंगा तो हम लोग हमारी जंता जो है पिसले तस साल से एक मुनिवाबा के रोप में हमारे पूरी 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 कोशिस करेंगे एक सेक्टर बताएं बिसाजी एजूकेशन के लिया से क्या कुछ कमी महसुस कर रहा था आने बुक में डॉक्र कल्ला से क्या उम्मीद्या बिका ने दिरे-दिरे एजूकेशन का हब बनता जा रहा है और इसके अंदर पिछले तस साल से एजूकेशन के अपने सासनकाल में जो प्रोग्रेस करवाई थी या जो दिया था उसके कुछ नहीं बहुत अपने सासनका उमंग और लास सासनका उमंग और लास समर्थकों में कुछ तरी के से दिखाई दिया है हमने यहां पर भी अपनी अपनी प्रत्याशियों की जीद के समर्थन में बात की इन समर्थकों से कि उनकी जीद के साथ उन्हें आज कैसा महसूस हो रहा है आई ये देखे सुने इन समर्थकों से बात चीद के कुस्तभ बादितन शिदिवाई सा के समर्थन में आये हैं जी जीत हुई है उसमें आपको क्या लग रहा है कि इतने कम वोटों से जीत वाले है इसके पीज़े क्या कारण रहा है कि आज कंडिडेट आके भी इतना कम गेवरका विजन तो यह कि सर जी जनका क्या है कि थोड़ी सी वोट देने निकली नहीं उससे थोड़ा सा प्रभाव क काम हुआ बागी सिद्धी बाइसा की जीत तो निश्चित थी से सब्सक्राइब करीब कि कितने वोटों से जीते हैं लग बग साड़ी साथ जार वोटों से पिछली बार उन्होंने बतीस जार बतीस जार के एवज में इस बार अगर देखा जाए तो थोड़े कारण रहा है जो पूरी जनता को खुश नहीं कर पई यह था सबसे बड़ा मुख्य कारण इसके अलाब और कोई नहीं है सिर्फ एक सिर्फ मुख्य मंत्री का चैरा सिर्फ मुख्य मंत्री का जो चैरा था वो उन्होंने बदलते यह कुछ भी और होता तो यह जीत हमां और रिकोर्ट से होती है बागी वह इन्होंने बताया है कि हमारे साथीने की जो चैरा था मुख्य मंत्री का अगर दूसरा था तो जीत और भी ज्यादा लिड लेके अगर यह जीत ते आपका कहने का मंदब है जो सीम है वह इस वार जो रीजन रहा है बुज़ेटी में दुकम सी चाने का में अगर दूसरा यह अगर शीम का रहा हैं सरें शीज़ी जीत का क्या जीत को देते हैं यह उनकी जीत के स्प्लाइच श्चिन पाईलेट जी माक्सूद जी माक्सूद जी को जाता है और चलदे चलदे दालते एक नजर आज की खास-खास ख़बरों पर प्रिनाव आई और तीम राजियों में कॉंग्रेस को प्रेलम गाना में प्रियारेस और मिजुरों में MNF की सर्था बनने के खासा बिगानिक पस्तिम से डॉक्टर बूजी करला चुनाव जी ते वहीं पूली से सिर्भी कुमारें ज़राईब चीज़ भी है जोखा में प्रधिबक्ष के उम्मीद द्वार रहे और कॉंगेस के प्रत्यसी रामेश वे जूडी की अब प्रत्यासे थार बिहारी विश्टर बिश्टर बिश्टर लून करंसर में युवासमिक दो दाराची ते शिदूंगर गर्में कॉंगेस बह्या की चीज़ वहीं खाजुवाला में दोविंग राम बिगवा की बड़ी चीज़ कॉलाइप में कांटिक की टक्र में मवर सिंग भाती में फूनम कवर को प्रत्या पराचे कि बिगाने पोलोटेक्निक कॉलीज में मत गणना आज के वक्त देखी अलग-अलग रन और अलग-अलग भशाथ कि असे पहले कि हम आपसे विजाली देखते हैं आज का महतुपन पेचार आज के वुलेटिन बस इतना ही अगले वुलेटिन में नेकते विदियों के साथ इसमेशी चैनल पर फिर मुलाकात होगी नीज रूम से जोधी प्रकाश रंगा को इजाजा दीजी नमसकार का एक राइट स्टेप आपके आने वाली कल को बहतर बना देता है तो ले राइट स्टेप और इन्वेस्ट करें 200 फीट जैपुर जोधपुर बायपास पर फ्री होल्ड पट्टे शुदा प्लॉट्स में मात्रि 7500 की मासिक किष्टों में राइट स्टेप जो लेकर आया है विकारें में पहली बार अपने प्लॉट खरीद पर 90 प्रतिशत तक का कैश बेक आफर आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं